और एरान ने अमेरिका को कैसे दिखाई अपनी ताकत अदन एरपोर्ट पर हुए हमले को लेकर यमन की सरकार का नया तावा क्या है और तुर्की ने लीबिया को क्यों दी जंग की धमकी देखते हैं टॉप नाइन वर्ल्ड बैटल ग्राउट उमान की खाड़ी में उधाभ्यास के दोरान इरान ने अपनी इमसाइल की ताकत दिखाई पते एकलास सब्मरीन से इरान की नौसेना ने मिसाइल दागी उधाभ्यास के दोरान इरान की सेना ने अलग-अलग तरकी मिसाइले दागी और अमेरिका को साफ-साफ संदेश दिया क समंदर में जंग के लिए वो तयार है एसे में रेड़ सी में इरान के सुसाइट ड्रोन के तयारी से महा युद्ध की आशंकाएं बढ़ गई है इरान ने अपने जलशेत में घुसे अमेरिकी सम्मरीन युसेस जॉर्जिया की तस्वीर जारी की है इरान का कहना है कि अमेरिका की ये सम्मरीन 21 दिसम्मर को उसके जलशेतर में घुसी थी इरान का आरोप है कि अमेरिका उसकी नौसेना की उद्ध भ्यास पर इस सम्मरीन के जरिये नजर रख रहा था अदन एरपोर्ट पर हुए आतंगी हमली को लिकर येमन सरकार ने बड़ा फुलासा किया है येमन सरकार का कहना है कि सम्मली में बैलस्टिक मिसाइल का इस्तिमाल किया गया था यमन सरकार का रोप है कि समले के पीछ इरान और लेबनान से जोड़े लोगों कहां थै 30 दिसम्बर को अधन एरपोर्ट पर आतक की हमला हुआ था यमन की सेना ने दावा किया है कि उसके देश के उतरे इलाके में सेना के छिकानों को निशाना बना कर दागे गए हूती विद्रोहियों के ड्रोन को मार किराया है सेना के मताबिक हूती विद्रोहियों ने अलजवाफ इलाके में सैनेबीस को निशाना बनाने की कोशिश की थी, हाला कि ये हमला नाकाम कर दिया गया था सैयुक द्राष्ट के अधिकारियों ने अमेरिका से कहा है कि वो यमन की हूती विद्रोहियों को आतंकी संगठनों की लिस्ट से बाहर करे यूएन के अधिकारियों ने कहा है कि हूती विद्रोहियों को आतंकी संगटन घोशित करने से यमन में शांदी प्रक्रिया को खत्रा होगा अमेरिका ने पिछले हफते हूती विद्रोहियों को आतंकी संगटन घोशित किया था अमेरिकी रक्षा विभाग के अधिकारियों ने दावा किया है कि सीरिया में इसराइल के एर स्ट्राइक के लिए अमेरिका ने इन्पुट महया करवाया था बुधवार को पूर्वी सीरिया में इसराइल के लड़ाकों विमानों ने इरान समर्थित आतंकियों के ठिकानों पर बंबारी की इस भीशन बंबारी में दरजनों लड़ाके मारे गए थे तुर्की ने लीबिया को जंग की धमकी दी है रूस ने बाग्यों से लड़ रही सीरिया की असत सरकार को हत्यारों की नई खेप पहुचाई है रूस की तरफ से सीरिया को भेजे गए हत्यारों में मिक 29 फाइटर जट्स के साथ दूसरे साजो सामान भी शामिल है सीरिया में रूस बागयों की खिलाफ असद सरकार की मदद कर रहा है